काली मिर्च चिकन ब्लैक पेपर चिकन तो देखें यह कितना बड़िया बना है यह जितना देखने में अच्छा लग रहे है उतना ही यह खाने में टेस्टी भी है तो चलिए बिना किसी देखें हम आपने वीडियो स्टार्ट करते हैं यह मैंने एक किलोग्राम जो चिकन है वो वाश कर लिया है और इसके उपर मैं डाल रही हूँ काली मिर्च वो कुटी हुई डालूंगी मैं पाउडर नहीं यूज कर रही हूं इसके अंदर और साथ में मैं इसमें डालूंगी नमक तो वो अपने टेस्ट के अकार्डिंग डा कटी को कहशिकर करिंगी इसको मिक्स कर लेते हैं इसको एक घंटे के लिए हम कवर करके रख देते हैं चलिए देखिद चप करते हैं अभी यह गंटा हो चुका है इसको मैं मैं ऐसे ही सीदा गैस पर चढ़ादूगी तो इसी Lazap मिश्णी किएकश भीम संभाए को उसी के अं अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और उधर मैंने उसको डख दिया है थोड़ी देर के बाद वो कुख हो जाएगा चिकन जो है हमारा अच्छे से पक जाएगा और इधर मैंने दो चमच जो देसी घी है वो ले लिया है इसके अंदर एक अलग अड़ाई के अंदर और इसके अंदर मैं एड़ करूँगी चॉप्ट अनियांस तीन से चार जो बड़े प्याश है वो मैंने लिये है अब इसके अंदर मैं डालने वाली हूँ लेसुन काटने की जरूरत नहीं है अब साबुत ही डाल सकते हैं और अदरक के कुछ टुकड़े और हरी मिर्ची हरी मिर्ची बहुत जादा तीखी नहीं थी तो इसलिए मैंने चार से पांच ली है तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से ही डालें ये देखें जो मेरा मसाला है वो कितने अच्छे से बुन चुका है अभी मैं फ्लेम ओफ कर देती हूँ और इसको मैं अभी एक मिक्सी के पाट के अंदर डाल लेती हूँ थोड़ा सा पानी अड़ करूँगी और ये देखें इसकी कितनी स्मूथ सी एक जो पेस्ट है वो तैयार हो चुकी है और इधर हमारा जो चिकन है वो भी अच्छे से पक चुका है तो अभी इसके अंदर मैं अड़ कर देती हूँ अपना पेस्ट वच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसके अंदर एड़ करूँगी चिकन का मसाला और नमक और उपर डालूँगी थोड़ी सी काली मिर्च और अभी मैं इसमें अड़ कर रही हूँ कसूरी मिथी और ये मैंने इसके अंदर एड़ किया है थोड़ा सा दहीं और थोड़ा सा दूद और उसके उपर मैंने डाला है एक कप पाने अधी कटोरी दूद और दहीं दोनों मिक्स करके और उपर आधा कप पाने तो अब है मैंने 5 मिनट के बाद इसको फिर से open किया है ये देखे है ये ready हो चुका है और मैंने sop भी कर दिया है तो अब देर किस बात की आप इसके ऊपर डालें थोड़ा सा कसूरी मेथी और काले मिर्च वो मैंने कुटी हुई डाली है काले मिर्च तो बस अब आप इसको enjoy कीजिए रोटी और चावल के साथ और मुझे comment box में बताइए कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी तो good bye